एक buddhiman vyakti हमेशा गुप्त रखता है ये तीन चीजें। आचार्य चाणक्य एक कुशल राजनीतिज्ञ थे। राजनीति और अपनी शानदार नीतियों की वजह से ही वो कौटिल्य भी कहलाए। चाणक्य ने अपनी पुस्तक chanakya niti में कुछ ऐसी बातों का वर्णन किया है जो अगर जीवन में अपना ली जाए तो जीवन को बदला जा सकता है। चाणक्य ने जीवन से जुड़ी कई नीतियों का वर्णन किया है। इनमें से कुछ नीतियां ऐसी है जो पुरुष के लिए बताई गई है। आज हम आपको उन्हीं नीतियों के बारे में बताने जा रहे हैं, तो आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में वो तीन चीजें। पत्नी का चरित्र दूसरों को ना बताएं। एक समझदार पुरुष को कभी भी अपनी पत्नी के चरित्र या उसके व्यवहार के बारे में किसी अन्य व्यक्ति को नहीं बताना चाहिए। एक सुखी वैवाहिक जीवन के लिए पत्नी के अच्छे या बुरे चरित्र को अपने तक ही सीमित रखना चाहिए। यदि पत्नी का चरित्र सही नहीं है तो भूलकर भी किसी के सामने इसका जिक्र ना करें। ये आपकी पत्नी के साथ साथ आपकी बदनामी का भी कारण बन सकता है। आठ, अपने दाम्पत्य जीवन की gupt baaten किसी को ना बताएं। कभी ना बताएं अपनी कमाई। आपने देखा होगा, अक्सर कहा जाता है कि कभी महिला से उसकी उम्र नहीं पूछनी चाहिए, उसी प्रकार कभी भी पुरुष से उसकी सैलरी नहीं पूछनी चाहिए। कई बार इसे अशिष्ट मान लिया जाता है, क्योंकि अक्सर समाज में लोगों को ये देखकर तवज्जो दी जाती है कि उसकी कमाई कितनी है। ऐसे में कई बार ऐसे सवाल सामने वाले को असहज कर देते हैं। अपने नुकसान के बारे में किसी को ना बताएं। यदि कभी भी व्यापार में नुकसान की या घाटे की स्थिति बनी हुई है और आपको ही नुकसान झेलना पड़ रहा है, तो कभी भी इसका जिक्र अपने मित्र, रिश्तेदार से ना करें, क्योंकि आपकी ऐसी स्थिति में आपकी कोई मदद नहीं करेगा। मुसीबत में सभी अपने हाथ खींच लेते हैं। तो दोस्तों, मुझे विश्वास है कि आपको यह जानकारी अवश्य पसंद आई होगी। ऐसे ही रोचक एवं ज्ञानवर्धक जानकारियों के लिए हमारे चैनल ज्ञानी उल्लू को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।